सहज मार्ग के सबी अभ्यासियों को प्रणा। आप सब अध्यात्मिक मार्ग में इश्वर साक्षतकार की और बढ़ना चाते हैं। और आप सब का उच्तम धे जो है वह है इश्वर साक्षतकार। तो इसके लिए हम करते क्या हैं। इसके लिए सरप्रथम हम इश्वर साक्षतकार की एक इच्छा अपने भीतर उप्पन करते हैं। और जब हम नियमित रूप से अभ्यास करते हैं, तो हमारे भीतर यही इच्छा आकर्षन में बदल जाती है। और आगे चलकर यही आकर्षन तडप में बदल जाता है। तो सहज मार्ग पदती में सरप्रथम हम अभ्यासी एक इच्छा से आरव करते हैं। और यह इच्छा हमारे साथ कहां तक जाती है। इस्वर साक्षतकार तक। और उसके उपरांत की जो यातरा होती है वह भूमा की दिवे इच्छा हमें केंद्री छेतर में परवेश देती है। तो यही दिर्ड संकल्प, शद्दा और विश्वास हमें अध्यात्मिक्ता में हमारे लक्षे तक ले जाता है। तो संद कस्तूरी ने इसी पर एक लेख लिखा था जो इस परकार से है कि विश्वास किस परकार से हमें हमारे अंतिम लक्षे तक ले जाता है। अर्थात अनंत के साक्सतकार तक ले जाता है तो ये लेग जो है ये संत कस्तूरी ने बैंगलोर के एक सबा में सुनाया था जो की 14 सप्तेंबर 1986 का है तो इस संदेश को हम आपको सरल भासा में समझाने का प्रयास करेंगे कि अगर आप सब अभ्यासियों में इश्वर साक्सतकार की इच्छा जागरित हो जाए और वहबाद में आकरशन और तड़प में बदल जाए तो किस परकार बाबुजी की पराना होती हमारी मदद करती है हमें अनंत के साक्सतकार के लिए तो लेख इस परकार से है उनका उत् जरूरी था लेह हो गया और अपने में खो गया अब लक्षे आ गया है हमने जो कुछ अनुभव किया था हमें उत्रादिकार में मिला था वहबी लेह हो गया और लक्षे में स्वता खो गया अब लक्षे में स्वता खो गया मेरा लक्षे था ईश्वर साक्सतकार मैं जब व जिस्वास था मेरी जो इच्छा थी वह उसी साक्सतकार में ले हो गई। मैंने अनुभब किया कि यद्दपी अनंध हमारा हो गया किन्तु एक आश्चरिय जनक बात कहने से मैं अपने को रोक नहीं सकती। अनंत के साक्सतकार के लिए इच्छा उत्पन करना भी असंबब था। क्या आश्चरिय है कि वह अब संबब हो गया। अब संतकस्तुरी यहां पर बताना चाहती है कि पहले हमारी यह परिकल्पना थी कि सायद मैं इश्वर का साक्सतकार ना कर पाऊं। इतना उच विचार हम नहीं ला पाते थे। लेकिन आज मैं उस दसा पर आ गई हूँ जहां पर यह साक्सतकार संबब हो गया। क्या लिखा है कि अब वह संबब हो गया है। जब संतकस्तुरी का इश्वर साक्सतकार हो गया तो वो बताना चाहती है कि यह एक संबब मार्ग है। और आप जानते संतकस्तुरी कोई साधारन अभ्यासी नहीं है। संतकस्तुरी पर बाबु जी ने पूरी स्पिरिचल रिसर्च की है जिसको अध्यात्मिक शोद कहते हैं और वह हमारे पास रिसर्च के रूप में उपलब्ध है। तो बाबु जी का मकसद था कि संतकस्तुरी की रिसर्च के माद्यम से आने वाले सबी अभ्यासियों को मार्ग दर्शन दिया जाए कि वह समझ सकें कि अध्यातिमिक मार्ग में कौन-कौन सी दसाइं आती हैं जिस परकार से संत कस्तूरी ने यहां बताया कि ईश्वर साक्सतकार के बाद उनकी प्रेम और भक्ती समाप्त हो गई तो इससे हमें पता लगता है कि जब हम ईश्वर का साक्सतकार प्राप्त कर लेते हैं तो ईश्वर साक्सतकार के लिए जो इच्छा और विश्वास मेरे भीतर था वह भी इस दसा में ले हो जाता है आज ये हमारे लिए आदेसात्मक हो गया है कि मैं इसका रहसे को लूँ अब यहाँ पर संतकस्तूरी कह रहे है कि बाबुजी का मुझे आदेस मिला है और्डर मिला है कि मैं ये रहसे अब आप लोगों के सामने खोलू जब भी मैंने अनुभब किया कि वहाँ केवल एक ही इच्छा थी और वहे चारों और थी अब ये बाब देखिए तो बाबुजी माराज ने जब संतकस्तूरी को केंद्री छेतर में परवेश दिया तो चारों और जो दसा थी वहाँ पर एक ही इच्छा थी और वहे थी भूमा की इच्छा ये मालिक की अपनी मर्जी थी कि सारा मानव समाज इच्छवर साक्षत कार करे अब बाबुजी का अफ्तर ने इस लिए हुआ था यहां पर संतकस्तूरी लिखा कि मालिक की इच्छा फी जिए एक दिन स्री बाबुजी की महत इच्छा शक्ती ने अपने अनंत अनुग्रे के साथ हमें अपनी इच्छा से उस सामराजे में परवेश दे दिया वहां गती नहीं थी, कोई सागर नहीं था, केवल तैरने का अनुभवता आप सब जानते हैं कि केंद्री छेतर में गती नहीं होती, कोई मोशन नहीं है, अव्यक्त गती तो वहां पर हम किसी भी गती को, मोशन को ले नहीं सकते तो वहां पर बाबुजी अपने संकल्ब की इच्छा से हमें तैराना आरम करते हैं तो वहाँ पर बाबुजी महाराज हमें स्वुमिंग कराते हैं और हम आगे की और बढ़ते हैं जिसके बाद हम साथ प्रकास के वृत पार करते हैं वहाँ ना ही विश्वास था ना ही भक्ती थी किन्तु कोई इच्छा हमें अपने में समेटे हुए थी अब आप देखिए कि जब मैं वहाँ पर पर प्रवेश करता हूँ तो वहाँ पर ना कोई विश्वास है ना कोई इच्छा है लेकिन क्या है किन्तु कोई इच्छा अब ये इच्छा बाबुजी महाराज की है और वही समेटती है इसलिए का गया है कि केंद्रिय छेतर में बाबु जी ने उन पर सारा अध्यात्मिक शूद किया है। अभ्यास इसके पूर भी समाप्त हो गया था। अब अभ्यास क्यों समाप्त हो गया? क्योंकि हमारी जो पहुँच है वो इश्वरी छेतर तक ही है. क्योंकि इश्वर ने इस ब्रह्मान का निर्मान किया और मैं इस ब्रह्मान का एक अंस हूँ. मुझे जागरित करने के लिए इश्वर नहीं अपनी शक्ति दी. तो मेरी जो पहुँच है वह केवल ईश्वरी छेतर तक है उसके आगे नहीं है तो वही संद कस्तूरी बता रही है अब्भ्यास इसके पूर भी समाप्त हो गया तो अब अभ्यास कोण करे जब मेरा अस्तित्व ही विलिन हो गया तो अभ्यास कोण करे अब बचा हुआ अनुभब بھی मालिक में ले होना आरंब हो गया था अब यहां पर संत कस्तूरी कह रहे हैं कि जो मेरा अनुभव था जो मैंने जाना समझा वह भी अब बाबुजी में ले होना आरंब हो गया है जब ध्यान का धागा भी मालिक में लेख हो गया तब साक्षतकार के फल की मदुरता मेरे हिर्दे में फैल गई साक्षतकार प्राप्त कर लेने के बाद शक्ती और गती की बोचार अपने आप होने लगी अब यहां पे लिखाए साक्षतकार प्राप्त कर लेने के बाद जब साक्षतकार की दसा मिल जाती है तो उसके बाद अभ्यासी को क्या मिलता है? संद कस्तूरी यहां पर कहते है शक्ति और गती की बोचार अपने आप होने लगी तो अभ्यासी के रोम रोम में वह शक्ति विद्देमान होना सुरू हो जाती है जब तक मालिक हिर्दे में कैद नहीं हो जाते मुक्ति का आनंद अनुभव नहीं किया जा सकता और जब तक मुक्ति के आनंद को समर्पित नहीं किया जाता इश्वर का अनुभव हिर्दे में नहीं होता अब सरप्रथम तो हम मालिक को समर्पित होते हैं मालिक हमारे हिर्दे में कैद होते हैं उसके बाद हमें उस चीज का आनंद मिलता है किसका मुक्ति का आनंद लेकिन का है कि मुक्ति का अनन्द समयर्पित हुआ और इश्वर का अनुभव तब जाकर इश्वर को हम अपने हिर्दे में अनुभव करते हैं कि यह वही इश्वर है जिसकी इच्छा करके मैंने सहजमार्पत्ली को अपनाया था ऐसा अनुभव हुआ कि सरीर के अंग अंग जो भोतिक रूप में एक दूसरे से जुड़े हुए थे सभी तूट कर विखर गए हैं और उसके बाद अंग अंग को मुक्ति मिल गई है इसके बाद हमारे जीवन के अस्तित्व को कायम रखने के लिए मालिक हर कन को पुना जोड देते हैं और हमें रुपांतरी तथा दिव्य हस्ति की तरह खड़ा कर देते हैं अब जब इश्वर ये शक्ति आपके एक एक रोम में कन कन में विद्यमान हो जाती है तो क्या होता है एक जगा पर संत कस्तूरी ने लिखा है कि हमारा एक एक सेल जो है वो अपने आपने एक के लिए बाबुजी महराज उस अस्तित्व को दुबारा जोड़ते हैं क्या लिखाए यहां पर और उसके बाद अंग-अंग को मुक्ति मिल जाती है इसके बाद हमारे जीवन के अस्तित्व को काईम रखने के लिए यह जो मेरा जीवन है यह मृत्यू के बाद ही खतम होता है तो इस जीवन को बचाए रखने के लिए बाबुजी महराज क्या करते हैं हर कण को पुना जोड़ देते हैं और हमें रुपांत्री तथा दिव्वे हस्ते की तरह खड़ा कर लेते हैं इसका यह अर्थ हुआ कि ज हमारा भोतिक रूप उसका महत्व समाप्त हो जाता है और हम रुपांत्रित होकर दिव्वे हस्ती बन जाते हैं हम एक डिवाइन परसनेल्टी बन जाते हैं तो यह सहज मार की खास उपलब्दी है तब ले के बरदान से दर्शन होता है अब मैं पूंटा ले हो गया और ले ह इस तरह से देखिए आप कैसे इच्छा विश्वास में बदली विश्वास जो है आकर्शन में बदला आकर्शन जो है तडप में बदला और हम आगे बढ़ते गए और धीरे धीरे हम साक्सतकार तक पहुँच गए हम अपने इस विल्यन को एक साक्सी बनकर देखते हैं जड़ी कोई मुझसे प्रशन करे कि मैं किसकी साक्सी हूँ और किस परकार का विश्वास हम में हैं तो मैं उससे क्या कह सकती हूँ या दिखा सकती हूँ क्योंकि ले का वर्दान मिलने के बाद अंतिम सत्ते का द्वार खुल जाता है अब जब मैं पूरी तरह ही ले हो गई तो मैं कैसे बताओं कि मेरा अस्तित्व क्या है मैं कौन हूँ क्योंकि मैं उस सागर में ले हो गई जहां से मैं निकल के आई थी तो वही चीज संत कस्तूरी नहीं यहां कई है मालिक ने हमारे साथ क्या आश्चरिय किया अब अदभुत हुआ हमारे साथ उसी के बारे में सं और सुन्दर बनाकर जैसा मैं प्योरिष्ट फॉर्म में था स्रिष्टी रचना के टाइम बाबुजी महाराज ने बिल्कुल मुझे वैसा ही सुधार कर और सुन्दर बनाकर कोई ऐसा चिन ही नहीं छोड़ा कि मैं कुछ पता सकूँ जिस से पता चल सके कि किसको सुधारा गया और किसे सुन्दर बनाया गया क्योंकि जो आवर्ण हमने अपने अस्तित्व पे चड़ाए थे वह सारे जब विरित्व खटम हो गए सारे संसकार समाप्त हो गए, सारे आवरण खतम हो गए, तो फिर मैं क्या बताऊँ कि बाबुजी ने क्या सुधारा है, क्योंकि ये सब आवरण मैंने ही अपने एहम के कारण अपने उपर चढ़ाए थे, सब चीजों का अशेरवाद मिलने के बाद, दिवे विस्वास ने हमें ही लूग लिया, अब ये जो दिवे विस्वास है, ये बाबुजी का विस्वास है, क्योंकि बाबुजी महराजी इस धरा पर ये संकलप लेके आए हैं, कि मैं समस्त मानव जाती को ईश्वर का साक्षतकार कराऊंगा अब मैं विस्वास कहां से लाऊं और कोई हमें क्या दे सकता है जो कभी दिया नहीं जा सकता जब दिव्य ले अवस्ता भी मालिक में लेख हो जाती है तब कौन जानता है कि विश्वास कहा ले हो गया जो रहसे कहा जाता था अब अध्यातम के छेतर में रह गया है क्योंकि स्री बाबुजी महाराज ने अध्यातम को सारे मानव समाज के लिए उपलब्द करा दिया है अब संद कस्तूरी बता रही है कि बाबुजी महाराज से पहले ईश्वर साकस्तकार तो एक कल्पना ही थी लेकिन बाबुजी महाराज ने हम सब के लिए वह संबब बना दिया और वो कैसे बनाया है सहज मार्ग पजिती से तो वही चीज संद कस्तूरी ने कहा है जो रहसे कहा जाता था मतलब ये एक रहसे इथा कि ईश्वर में साकस्थकार हो सकते हैं जब आप किसी व्यक्ति को जो कि अभ्यासी नहीं है ईश्वर साकस्थकार के बारे में बताएंगे तो वह कभी भी विस्वास नहीं करेगा लेकिन सहज मार्ग में बाबू जी महाराज ने उस कि सिरी बाबू जी महाराज ने अध्यातम को सारे मानव समाज के लिए उपलब्द करा दिया है अब सारे मानव समाज के लिए उपलब्द कैसे हुआ बाबू जी ने जब सहज मार का पून शोद संद कस्तूरी पे किया तो परमानित किया कि एक एक दसा पार करते हुए आप इश्वर साक्सदकार को प्राप्त कर सकते हैं इसके बाद भी अपनी पावन प्राणा हुती द्वारा अध्यातम के मार्ग को सब के लिए प्राकृतिक और सहज बना दिया अब केवल बाबुजी महराज ने हमें इश्वर का मार्ग नहीं बताया बलकि बाबुजी महराज ने इश्वर ये शक्ति जो प्राणा हुती के रूप में है उसकी मदद भी हम अभ्यासियों को दी कि समस्त मानव इश्वर साक्सदकार को प्राप्त कर सके केवल बताने मातर से हम इश्वर का साक्सदकार नहीं कर सकते लेकिन बाबुजी की प्राणाउती शक्ति हमारी मदद करती है तो वही संत कस्तूरी कह रही है कि केवल बाबुजी महराज ने हमें मार्ग नहीं बताया बलकि उस दिव्वे सक्ति को प्राणाउती के रूप में हम सब के लिए उपलब्द भी करा दिया और उसे हुआ क्या सहज बना दिया केवल बाबुजी के सहज मार्ग पत्ति का नियमित रूप से अभ्यास सुबे की पूजा, साम की सफाई और रात की प्रातना और बाकी समय में बाबुजी के सततिस्मरण रहने पर हम वहां बहुँ जाते हैं क्योंकि जैसे ही सततिस्मरण में आते हैं बाबुजी की प्राणा वुती हमें निरंतर हर्चन मिलना आरंध हो जाती है सिरी बाबुजी का कथन सत्य है कि प्रकर्ति के पास कोई भेदभाव नहीं होता ना ही कोई रहसे होता है जो कुछ होता है वह हमारा आवरन होता है अब आप समझेए मेरे अंदर जो ईश्वर ये शक्ती थी उसके उपर ही मैंने सारे आवरन चड़ा रहते हैं अब कितनी अच्छी पदती बाबुजी ने बताई है कि वो जब सारे आवरन एके करके सोला आवरन उतर जाते हैं तो वह अहां पर क्या बसता है वहां पर बसता है शुद्ध शक्ति जो कि है इश्वर की शक्ति जिसे कि हम आत्मा का सुरूप कहते हैं तो वही हमारे अंदर रह जाती है और आवरन तो हमने खुद चड़ाए थे और उन आवरनों को भी बाबुजी ही हटाते हैं उसके आगे लिख बाबुजी महराज ही हमारी मदद करते हैं बाबुजी ही हमारे आवरन को अड़ाते हैं अब हमारे जब सारे आवरन हट जाएंगे तो मैं शुद रूप में आ जाओंगा जो कि इश्वर का अंस है और यही इश्वर साक्षतकार भी है जो हमारे भीतर केंद्रित रहता है त क्योंकि वो हमारे भीतर सृष्टी काल से ही केंदृत है, तो हमें ये अनुभव होता है कि ईश्वर ही मेरे भीतर हर छण विद्यमान है. विश्वास के रहने का इस्तान भी अब चला गया है हमें इश्वर में निवास देने के बाद विश्वास भी लह हो गया और गायव हो गया अब लिखा है हमें इश्वर में निवास देने कहा गया है इश्वर सबके भीतर है लेकिन मनफशे उसके भीतर नहीं है तो इस पद्यति का अभ्यास करने से मनुष्य उसके भीतर पहुंच जाता है। जब हम उसके भीतर ही पहुंच गए तो विश्वास समाप्त हो जाता है। तो ये लेक इस परकार से। अब आपको इसका हमसार बता देते हैं कि जो भी अभ्यासी जब आता है तो उसका पहले द तड़प कब आती है? जब मैं नियमित रूप से अभ्यास करता हूं लेकिन मेरा मिलन उससे नहीं होता है तो वो तड़प बन जाती है. और यही तड़प आगे बढ़कर बेचैनी बन जाती है. बेचैनी हमारा मार्ग प्रसस्त करती है. सततिस्मरन सततियाद में बदल जाता ह है और बाबु जी ही हमें हमेशा कुरेते हैं कि तुम्हें इस मार्ग में चलना है. बाबु जी की प्राना होती हमें निरंतर मिलती है और एक दिन ऐसा आता है जब मेरे सारे आवरन छट जाते हैं और मैं इश्वर का साखसतकार प्राप्त करता हूं. अर्थात मेरा जो एहम है वहे पूरी तरह से इश्मर में बिलीन हो जाता है और इसके बाद बाबु जी अपनी दिवे इच्छा से हमें परवेश देते हैं केंद्री छेतर में और अपना साखसतकार कराकर हमें पुना उसी मानव रूप में छोड़ देते हैं कि हम आगे जो हैं सहजमार का काम कर सकें वही चीज संदकस्तूरी नंत में लिखी है कि इश्वर में वास दे कर हम इश्वर में ही रहने लग जाते हैं एक तरह से आप भी दिवे पुरुष हो जाते हैं तो ये बात जो है इस संदेश से संदकस्तूरी ने हमें बड़े ही साधारन सब्दों से समझाई है और हम आश कोई भी आपको पार नहीं लगा सकता बाबुजी ही भूमा की शक्ति लेकर अफ्तरित हुए हैं वह थे नहीं वह हैं और प्रकृति के कणकण में मौजूद हैं आप जब उनका साक्सितकार करेंगे आपको स्वेम विश्वास हो जाएगा कि वह कौन हैं और क्या संकल्प लेक इस धरा पर अफ्तरित हुएं